काला आलू अपना जादू दिखा रहा है। इससे जादू से किसान का चेहरा भी खिल उठा है। गया के किसान आशीष कुमार सिंह ने 14 किलो बीज के साथ इसकी खेती शुरू की थी, जिसकी पहली फसल अब आ गई है। किसान आशीष ने टिकारी प्रखंड के गुलरियाचक गांव में blackpotato की खेती की। 10 नवंबर को आशीष ने बीज लगाया था और 120 दिन के बाद 13 मार्च को इसकी हार्वेस्टिंग की गई। 14 किलो बीज के साथ खेती की गई थी, जिसमें तकरीबन 120 किलो आलू का उत्पादन हुआ। आमतौर पर काला आलू की खेती अमेरिका के पर्वतीय क्षेत्र इंडी शहर में होती है, लेकिन इसकी खेती इस बार बिहार के गया में भी ट्रायल के तौर पर की गई है। आपको बता दें कि काला आलू में कई औषधीय गुण पाए जाते हैं, जिस कारण बाजारों में इसकी डिमांड बढ़ गई है। फसल लगाने के साथ ही आशीष को बिहार तथा अन्य राज्यों के कई किसानों ने संपर्क कर काला आलू का डिमांड किया। उसके पास तकरीबन 200 किलो आलू की डिमांड आई थी, लेकिन उतना प्रोडक्ट नहीं होने के कारण किसान को कुछ आलू बीज के तौर पर आशीष देने की तैयारी कर रहे हैं। आपको बता दें कि किसान आशीष ने अमेरिका से काला आलू की बीज मंगवाया था, जिस पर पंद्रह सौ रुपये प्रति किलो का खर्च आया था। इसके बाद आशीष ने तकरीबन एक कट्ठा जमीन में इसकी खेती की। शुरुआती दिनों में इसकी उपज बेहतर थी, लेकिन बीच में खराब मौसम हो जाने के कारण बेहतर उपज नहीं हो सकी। उम्मीद थी कि 14 किलो बीज से करीब 200 किलो आलू का उत्पादन होगा। आशीष ने बताया है कि अगले साल बृहद पैमाने पर इसकी खेती की जाएगी। इस बार ट्राई के तौर पर 14 किलो आलू लगाया, जिसमें एक क्विंटल 20 किलो आलू का उपज हुआ। किसान आशीष ने कहा कि वह 300 से 500 रुपए प्रति किलो के हिसाब से इसे बेचेंगे। आशीष इस आलू को अपने आसपास व बिहार के अन्य किसानों को ही ये आलू देंगे, ताकि यहाँ इसकी खेती को बढ़ावा मिल सके। हालांकि इसकी डिमांड पंजाब व छत्तीसगढ़ जैसे राज्यों के किसान से भी आ रही है।
वो अमेरिका से मंगवाया गया है। ये काला आलू शुगर फ्री आलू है। ये बहुत सारे रोगों के लिए रामबाण है, जैसे कैंसर रोगों को बचाने में मदद करता है, फिर ब्लड प्रेशर कंट्रोल करने में मदद करता है। इसमें फाइबर की मात्रा ज़्यादा है, पोटासियम की मात्रा ज़्यादा है। ये काला आलू पहली बार प्रयोग के तौर पर गुलरिया चक में लगा रहे हैं, गुलरिया चक टिकारी थाना में लगा रहे हैं। ये आलू इसकी उपज कितना होता है उसके बाद इसके आलू के पैदा होने के बाद ही हम इसको आगे की बताएंगे।